फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ bhutta challi की रेसिपी। ये bhutta challi अभी जो है मानसून में बहुत ज़्यादा आता है और इस टाइम में लोगों को खाना बहुत पसंद होता है। तो अभी तो हम बाज़ार में जाके खा नहीं सकते हैं क्योंकि बाज़ार में इस तरह से खाना अभी तो सही नहीं रहेगा। तो ये bhutta challi आप घर पे भी बना के अपने मनपसंद का खा सकते हैं और बहुत ही टेस्टी बनता है और इसका काफ़ी हेल्दी भी होता है। जो भुट्टा होता है उसके अंदर फाइबर बहुत अधिक होता है और ये हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो फ्रेंड्स चलिए रेसिपी मैं बताती हूँ। तो फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले। चलिए बताती हूँ फिर। bhutta challi बनाने के लिए यहाँ पे दो भुट्टे मैंने लिए हैं और इन भुट्टों को अच्छे से हम धो के अच्छे से फिर साफ़ कर लेंगे, ऊपर के छिलके उतार देंगे। एक कुकर में हम पानी लेंगे, इतना पानी लेंगे कि हमारे जो भुट्टे हैं वो उसमें डूब जाएं और इस तरह से हम भुट्टों के दो हिस्से कर लेंगे। अगर छोटे-छोटे हैं तो ठीक है, नहीं तो आप इसको तोड़ के इस तरह से मैंने इसको तोड़ लिया है और कुकर में डाल दिया। अब ऊपर से हम इसमें आ, नमक डाल देंगे। नमक हम इसलिए डालते हैं ताकि अच्छे से नमक अंदर तक चला जाए भुट्टे के। और यहाँ पे मैंने कुकर बंद कर दिया है और इसमें हम विसल लगा लेंगे, पाँच छः विसल लगा लेंगे, लगभग पाँच सात आठ मिनट तक हम इसे पका लेंगे। तो अभी ये हो गया है और विसल निकल गई है और मैं इसको एक प्लेट में गरम-गरम निकाल लेती हूँ। तो आप देखिए इस तरह से इसका पानी हम निकाल लेंगे और अच्छे से इसको साफ़ कर लेंगे पानी को। उसके बाद हम एक प्लेट लेंगे और उसमें रख लेंगे। यहाँ पे मैंने ये सारी भुट्टे पर लगाने के लिए मैंने यहाँ पे काला नमक और भुना जीरा, काली मिर्च और चिली फ्लेक्स, चाट मसाला मैंने लिया है और उसको हमें क्या करना है, मिला लेना है। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं हो तो आप नॉर्मल चिली भी ले सकते हैं। अगर बच्चे भी खाने वाले हैं तो आप उसको भी स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से स्पून के हेल्प से मिला लिया है। अब और हम ले लेंगे यहाँ पे नी, नींबू ले लेंगे और ये बटर ले लेंगे। तो इसको बाद हम इसके ऊपर हमें लगाना है, तो हम थोड़ा गरम-गरम रहेगा तभी लगाएंगे तो अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे हमने एक भुट्टा ले लिया है और उसके ऊपर हम इस तरह से बटर लगा लेंगे। बटर लगाने से जो है टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। आप अगर पसंद ना हो तो स्किप भी कर सकते हैं। अब हम लेमन लेंगे। लेमन के ऊपर जो हमने मसाला रेडी कर लिया है मिला के, वो मसाले हम ले लेंगे और नींबू के हेल्प से इस तरह से हम इसके ऊपर लगाते जाएंगे। तो इससे क्या है, नींबू से क्या होता है कि जो मसाले हैं वो अंदर तक अच्छे से चले जाते हैं और एक बहुत अच्छा सा टेस्ट भी आता है। तो लेमन का यूज आप ज़रूर करें। और तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कितने अच्छे से इसके ऊपर लग गया है।
और देखिए एक bhutta challi हमारा रेडी हो गया है। तो मैं एक और आपको करके दिखाती हूँ। तो इसी तरह से हमें लगाना है। तो दूसरा मैं लेती हूँ। इस अगर आप बटर स्किप करना चाहते हैं तो स्किप कर दे, डायरेक्ट भी आप इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखा देखिए मैंने दोबारा से लिया है, पर इसके ऊपर मैंने बटर नहीं लगाया है। तो इस तरह से आप इसके ऊपर लगा सकते हैं। ये जो भुट्टा होता है वो हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो अभी भुट्टे बहुत ज़्यादा आ रहे हैं तो आप इसको बना के खा सकते हैं। दूसरा तरीका ये भी है कि आप चाहें तो इस तरह से नहीं खाना चाहें तो आप इसके छल्ले निकाल सकते हैं और उसके बाद इसके अंदर सारे मसाले मिला के आप खा सकते हैं। और नहीं तो आप इसको थोड़ा सा बटर में फ्राई करके भी आप इस भुट्टे को खा सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शन हैं भुट्टे को एंजॉय करने का, तो आप कैसे भी एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने फिर से लगा के ले लिया है। तो फ्रेंड्स ये bhutta challi हमारा रेडी हो गया है। मैंने सभी के ऊपर इस तरह से लगा लिया है। तो यहाँ पे हमारे भुट्टे छल्ली रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स ये bhutta challi की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इस मानसून एंजॉय कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। और हाँ फ्रेंड्स, लाइक करना ना भूला करिए। लाइक से हमें एक मोटिवेशन मिलता है कि आपको हमारी रेसिपी पसंद आ रही है और हम आगे और भी अच्छी अच्छी रेसिपी आपके साथ शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye friends, good day, take care, stay home, stay safe, bye bye.